एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ chhole bhature, जो कि छोला जो है एकदम अमृतसरी स्टाइल में बनाऊंगी मैं, और कोशिश करूँगी कि आप लोगों को बहुत इजी तरीके से बताऊँ। तो मैंने यहाँ छोले भिंगा लिए थे, लगभग ये 300 ग्राम के आसपास के छोले हैं, और मैंने यहाँ पे छोटा वाला छोला यूज़ किया है, बड़ा वाला भी आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए पहले इसको कुकर में हम सीटी लगाते हैं, और सीटी लगाने से पहले कुछ चीज़ें इसमें हमें डालनी ज़रूरी होती है ताकि छोले काफ़ी अच्छे टेस्टी बने। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एक टी बैग का, यस, इससे कलर बहुत अच्छा आता है टी बैग से। और कुछ मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी गरम मसालों का। मैं टैग हटा देती हूँ, टैग हटाना मैं भूल गई यहाँ से। तो मैंने यहाँ से ये धागे और टैग वगैरह हटा दिए हैं। और चिंता मत कीजिएगा, अगर ये कुकर सीटी भी देगा तो ये जो टी बैग है फटेगा नहीं। और मैंने यहाँ पे कुछ गरम मसाले यूज़ किए हैं, लौंग, इलायची, दालचीनी, ये सब चीज़ें डाल के आप इसमें पाँच से छः सीटी लगा सकते हो। आप चाहो तो इसमें खाने वाला सोडा भी यूज़ कर सकते हो, पर ये छोटे वाले छोले हैं, पाँच से छः सीटी में ये खुद ब खुद बहुत ही अच्छे तरीके से गल जाते हैं। और मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है, जितना मुझे लगा कि डालना चाहिए, आप भी अपने अपने स्वादानुसार आप डालो। पानी उतना डालिए जिससे छोले भींग जाए। और इसको चार से पाँच सीटी आने तक हम इसे गैस के ऊपर चढ़ा देते हैं। छोले बनाने के लिए ये ट्रिक ना बहुत ज़्यादा इजी लगता है मुझे कि फटाफट बन जाता है, ज़्यादा कुछ इसमें तामझाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैंने सोचा चलो आज आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं कि मैं कैसे छोले बनाती हूँ। और I hope आपको मेरा ये छोला और भटूरे का रेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा ऐसा टी बैग डाल के, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो देखिए टी बैग यहाँ पे फटा नहीं है। अब हम इसे निकाल के बाहर कर देंगे। चार पाँच सीटी दे चुका था यहाँ पे। और जो छोले हैं वो हमारे बहुत अच्छे से कुक हो गए थे। मैं अभी आपको दिखाती हूँ उसको निकाल के, ज़रा सा भी ऐसा नहीं था कि ये कुक नहीं हुआ था। तो यहाँ से मैं दिखा रही हूँ आपको, देखो कितने अच्छे तरीके से ये कुक हो गए हैं। बड़ा वाला छोला यूज़ कर रहे हो आप तो आप खाने वाला सोडा भी यूज़ कर सकते हो, पर ज़रूरत नहीं पड़ती उसमें। मैंने छोले का पानी एक जगह एक कटोरे में रख दिया। इस पानी को हम आगे ग्रेवी के में यूज़ करेंगे ताकि हमारे छोले का कलर ना परफेक्ट आए। और छोला मैंने इस तरीके से एक थाली में निकाल के रख दिया है। और मैं यहाँ पे अबाउट टू से दो से ढाई चम्मच मैंने तेल यूज़ किया है, जिसमें मैंने डाला है जीरे का फ़ोरन, तेज पत्ता और एक लाल मिर्ची, क्योंकि मेरे यहाँ कोई ज़्यादा तीखी सब्ज़ी नहीं खाते हैं। अगर आपने तीखी सब्ज़ी खानी है तो आप दो मिर्ची का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसको लाल होने तक थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इतने में पीहू रोने लगी बीच में, तो मुझे थोड़ा सा इसको बंद करके जाना पड़ा कि चलो बाद में देख लेते हैं, पहले बच्ची को देखना ज़रूरी है।
तो फिर मैंने इसको गरम किया। गरम होके मैंने पहले ही से तीन चार प्याज को चॉप करके रखा था और उसमें एक टमाटर, बड़ी टमाटर। आप प्याज घटा बढ़ा सकते हो अपने, अगर आप प्याज ज़्यादा पसंद करते हो तो एक दो प्याज और ऐड कर सकते हो, नहीं तो इतना प्याज काफ़ी होता है। तो मैंने इसको चॉपर से कर लिया था, मुझे क्योंकि पतला पतला कट करना था और मुझे थोड़ा सा थिक ग्रेवी चाहिए था, तो मैंने इसको चॉपर से ही चॉप कर लिया था, मैंने हाथ से नहीं काटा इसको। तो इसको अच्छे तरीके से भूनेंगे हम 10 से 15 मिनट तक, और जब तक इसका कलर नहीं आ जाता है हम इसका पीछा बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो प्याज और टमाटर है वो भून के इकट्ठा होने लगा है। तो चलिए अब इसमें हम मसाले डालेंगे। वो है लाल मिर्ची, कश्मीरी लाल मिर्ची है, हल्दी है, गोलकी है, और मैंने यहाँ पे नमक डाला है। और ध्यान रखिएगा नमक आपने स्टार्टिंग में भी यूज़ किया हुआ है तो नमक आप ध्यान से डालिए। और इसमें मैं चाट मसाला डाल रही हूँ दो चम्मच के बराबर। आप कोई सा भी ब्रांड का चाट सॉरी छोला मसाला यूज़ कर सकते हो। छोला मसाला डाला है मैंने यहाँ पे। और ये जो चना वाला पानी था ना, इसको मैं धीरे धीरे डाल के इन मसालों को फ्राई करूँगी। और जीरा वगैरह मैंने स्टार्टिंग में फ़ौरन में यूज़ किया था, इसलिए मैं जीरा पाउडर यहाँ नहीं दे रही हूँ। कश्मीरी मिर्च से आपका बहुत अच्छा कलर आएगा और और जो पानी था जो आ, हमने छोले उबालने में यूज़ किए थे उससे भी आपका बहुत अच्छा कलर आएगा। तो इसको धीमी आंच पे हम पाँच से सात मिनट तक फ्राई करेंगे जब तक मसाले इकट्ठे एक जगह ना आने लगे। जब मसाले इकट्ठे एक जगह आने लगेंगे तो समझ जाइए मसाले पक गए हैं, आपका छोले का जो मसाला है वो रेडी है। तो यहाँ पे मैंने एक ट्रिक ट्राई किया है, कहीं पे मैंने देखा था ऑनलाइन, मैंने छोले चार पांच जो हैं इस तरीके से क्रश कर लिए हैं ताकि ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए। क्रश करने पे क्या होता है तो ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाती है। और यहाँ पे मैंने एक चीज़ बताना मैं भूल गई कि मैंने यहाँ पे एक बड़ी इलायची यूज़ की है ताकि टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आए बन के। तो यहाँ पे मैंने छोले जो क्रश किए थे उसके साथ मैंने ग्रेवी को मिक्स किया और अगेन मैंने दो से पाँच मिनट तक इसको फ्राई किया होगा। और देखा कि जब मसाले इकट्ठे होने लगे तब मैंने इसमें छोले डाले और हल्का सा फ्राई करके, क्योंकि क्या होता है कि जब तक आपके मसाले जितने भुनेंगे ना उतना ज़्यादा टेस्टी होगा। तो यहाँ आप छोला डालने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे मैंने छोला डाला और छोले को भी मैंने दो मिनट तक फ्राई किया था और इसमें का गरम मसाला मैंने हटाया नहीं था, टी बैग बस हटाया था। बहुत लोग गरम मसाले भी हटा देते हैं जो कुकर में सीटी लगती है तो, पर मैंने नहीं हटाया था, इससे टेस्ट और अच्छा आता है। और क्या है, मैंने इसको दो तीन मिनट तक छोले के साथ भी फ्राई किया, उसके बाद मैंने इसमें पानी डाला है। और लास्ट में जब छोला आप अगर ऐसे फ्राई भी खा सकते हो, और लास्ट में छोले में मैंने डाला है एक से डेढ़ चम्मच स्पून चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं हो तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, अगर वो भी नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। पर क्या होता है ना, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है छोले का, एकदम अमृतसरी स्टाइल में आपको टेस्ट आएगा। तो इस तरीके से मैंने इसको रेडी किया। आप ऐसे भी खा सकते हो और पानी आप छोले में डाल के भी खा सकते हो। तो मैंने छोले भीजने के लिए छोले डूबने भर का मैंने पानी इसमें डाला था, अबाउट छोटी गिलास से आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाला। और आप देखो कलर कितना अच्छा खिल के आया है। एक तो कश्मीरी लाल मिर्ची का कमाल है और ऊपर से छोले मसाले का। तो चलिए अब बनाते हैं भटूरा। तो भटूरे का आटा मुझे रेडीमेड मार्केट से मिल गया था, मुझे कुछ ज़्यादा उसमें माथा पिच्ची करनी नहीं पड़ी। आप भी, आपको भी मिल जाएगा, आप जाके सर्च कर लो अमेज़न वगैरह पे या कहीं भी आप देख सकते हो, या आपके किराने के दुकान पर मिल जाएगा। तो मैंने सिंपली इसमें दही मिलाया है। दही मिला के इसको बस मैंने अच्छे से डव जो है रेडी किया है। अच्छे से इसको आपको टाइम दे के इसको थोड़ा सा गोला बनाना है, इसको करना है। और ये बहुत अच्छे से बन के निकलता है। और इसमें मैंने और कुछ नहीं डाला, बस पानी हल्का गर्म, ठंडा पानी नहीं, वो करके मैंने इसका डव बना लिया पूरे अच्छे तरीके से। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल, जो भी आप ऑयल खाते हो आप उसमें से एक या डेढ़ चम्मच ऑयल यूज़ करना। और इसका डव बनाना, मतलब डो जो है ना ज़्यादा हार्ड नहीं बनना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट, नहीं तो फिर वो फूलेगी नहीं आपके जो है ना भटूरे, वो फूलेंगे नहीं। तो यहाँ मेरा भटूरा रेडी है। और मैं इसको तेल में डालती हूँ, देखती हूँ फूलता है या नहीं। तो जैसे ही मैंने इसको डाला, मैं मैं खुशी के मारे मैं अपने हस्बैंड को चिल्ला के बोल रही हूँ, अरे फूल गया फूल गया फूल गया, ऐसा करके। जबकि मुझे तो पता था कि ये रेडीमेड आटा है, बहुत अच्छे से बन जाएगा। पर एक होता है ना कि मैंने इसमें दही डाला, अपने से कुछ कुछ एक्सपेरिमेंट करके डाला, तो पता नहीं ठीक से होगा या नहीं। पर ये बहुत फूली फूली बनी थी और मेरे हस्बैंड ने बोला बहुत टेस्टी बना है छोला भी और भटूरा भी। तो इस तरीके से अगर आप chhole bhature बनाओगे ना तो बाज़ार का खाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। घर पे भी आप इतने अच्छे तरीके से बना सकते हो बिना कुछ झंझट के। कुछ भी इसमें वैसा माथा पेची करने वाला डिश नहीं है, जो कि बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो मेरा यहाँ पे छोला भटूरा बन के रेडी है और मैंने थाली में chhole bhature के साथ थोड़ा सा प्याज का लच्छा डाला है और एक अचार डाला है, जो कि आपके टेस्ट को और इन्हेंस करेगा। तो I hope आपको मेरा ये कुकिंग वाला टिप्स और मेरा खाना पसंद आया होगा। तो प्लीज़ like share सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।